हाय गुड आफ्टरनून कैसे हो दोस्तों? हम्म, कल एक खबर आई थी और उसी के बारे में बताने जा रहा हूँ कि आगे सच क्या है और झूठ क्या है। कल खबर आई पहले ये और काफ़ी सोशल मीडिया में और न्यूज़पेपर्स में जो भी आ, मीडिया था उस पर न्यूज़ आई थी कि अमिताभ बच्चन जी की एनजीओप्लास्टी हुई है। एनजीओप्लास्टी हार्ट की नहीं हुई थी। बताया जा रहा था कि उनकी एक लेग में टांग में कोई क्लोट आ गया था और उनको स्टंट डाल, जो भी है स्टंट डाला है या बैलूनिंग करी, जो भी कि इसकी डिटेल नहीं है। और ये बोला गया कि उनके उसके बाद छुट्टी कर दी गई। हालाँकि बाद में अमिताभ बच्चन जी एक जो भी एक उनका आईपीएल काइंड ऑफ़ जो चल रहा था उसमें वो पहुँचे हुए थे। और उन्होंने इन सब बातों का खंडन किया जी, मैं तो बिल्कुल ठीक हूँ, मुझे तो कुछ भी नहीं हुआ। अजीबोगरीब दास्तां है वैसे। पहले मैं आपको ये बता दूँ कि क्या ऐसा हो सकता है कि एनजीओप्लास्टी के बाद पेशेंट इस तरह से घूम फिर रहा हो? हम्म देखो, अगर आजकल बहुत सारी टेक्निक आ गई है, बहुत सारी आधुनिक टेक्निक आ गई है और ये भी नहीं पता कि वो एक्चुअली क्या किया गया था, प्रोसीजर हुआ था, क्या हुआ था, नहीं हुआ था। इसके बारे में अगर सबसे ज़्यादा कोई अच्छे ढंग से बता सकता है और उस पर किसी ने पुष्टि नहीं की अभी तक, सिर्फ धीरूभाई अंबानी कोकिलाबेन जो हॉस्पिटल है, सिर्फ वो बता सकते हैं कि सच क्या था। अमिताभ बच्चन जी ने तो अपनी तरफ से बोल लिया ये फेक है, मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। लेकिन क्या एक दिन में छुट्टी हो सकती है एंजियोप्लास्टी की? सर ये टांग में हुआ था, लेग में हुआ था, अगर हुआ था तो, और बिल्कुल डे केयर में छुट्टी की जा सकती है अगर डे केयर में रखा गया होगा, सुबह एडमिट करके शाम को घर भेज सकते हैं अगर कोई माइनर प्रोसीजर किया गया हो तो। अब इसमें गलत कौन है? मीडिया, मीडिया ने पहले बताया, मीडिया खुद ही कह रहा है ये सब खबर खबरें गलत है, फलाना ढिमका। देखो ऐसा है कि अमिताभ बच्चन जी की उम्र इक्यासी साल हो चुकी है और इस तरह की न्यूज़ आना हेल्थ के ऊपर कोई भी उनके जो प्रोफेशन है उसके लिए ठीक नहीं है। बहुत सारे कमिटमेंट्स होते हैं, बहुत सारे लोगों के साथ आगे चल के वो इक्यासी साल के हैं, हालांकि इक्यासी साल में भी बहुत काम करते हैं। तो मुझे ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ लोचा तो है। अब सच क्या है, झूठ क्या है, इसका खंडन सिर्फ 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 धीरूभाई अंबानी कोकिलाबेन हॉस्पिटल या कोकिलाबेन धीरूभाई अंबानी हॉस्पिटल, सिर्फ वहाँ के लोग, वहाँ के प्रवक्ता ही बता सकते हैं कि सच क्या था। अदरवाइज ये बात किसी कोई नहीं बता पाएगा। वो तो मना कर रहे हैं अमिताभ बच्चन जी, मैं तो बिल्कुल ठीक हूँ, मुझे तो कुछ नहीं हुआ, ठीक है। तो ये सब खबरें फिर क्या अपने आप उड़ गई? ये बड़ा मुश्किल चीज़ लगती है कि किसी के बारे में आप ऐसे ही बोल दो कि वो भी एंजियोप्लास्टी टांग की हुई है, ये हुआ, तो कोई ना कोई बात तो जरूर हुई होगी, कुछ ना कुछ तो हुआ है, ऐसा मुझे लगता है। अब सच क्या है, झूठ क्या है, ये तो अमिताभ बच्चन जी जाने या वो हॉस्पिटल के प्रवक्ता जाने या वो मीडिया को तो खैर कुछ नहीं पता होता। मीडिया तो जो मिलता है वो उसको आगे बढ़ा के भेज देते हैं, अगली बार फिर वही खंडन कर देते हैं। तो मीडिया के ऊपर आप नहीं जा सकते, सिर्फ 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 हॉस्पिटल के प्रवक्ता बता सकते हैं। मेरा सिर्फ ये कहना है कि हाँ बिल्कुल हो सकता है कि सुबह एडमिट करके शाम को छुट्टी कर दी हो और पेशेंट चला गया हो, क्योंकि प्रोसीजर का ही नहीं पता है कि प्रोसीजर में किया क्या गया, यही नहीं पता है कि खाली एंजियोग्राफी हुई थी। ये भी तो हो सकता है कि खाली एंजियोग्राफी की गई हो, प्रोसीजर हुआ ही ना हो। लेकिन एक बात सच है कि कुछ ना कुछ तो किया गया था, खाली टेस्ट हुआ था या कुछ साथ में कुछ बैलूनिंग हुई, कोई स्टंट डाला गया, ये सच चीज़ें नहीं पता है, लेकिन कुछ ना कुछ तो हुआ था। अब वो ठीक है, चलो प्रभु की बड़ी कृपा है जी, आप ठीक हो, बिल्कुल ठीक हो और आप ठीक रहो, हम तो यही चाहते हैं। लेकिन कुछ ना कुछ तो लोचा था, ये जासूस करमचंद बोलता है, कुछ ना कुछ तो किया गया था, वो खाली टेस्ट किया गया था या खाली एंजियोग्राफी हुई थी या एनजीओप्लास्टी हुई थी, ये इसका सच कभी सामने आएगा या नहीं आएगा हमें नहीं पता, क्योंकि पेशेंट की प्राइवेसी प्राइवेसी रखनी पड़ती है हॉस्पिटल वालों को, कोई ज़रूरी नहीं होता कि वो हर चीज़ बताई जाए। हालांकि बहुत बड़े कलाकार हैं, उनके बारे में अब क्या बोले, है ना, कलाकार ही हैं बस।